हेलो फ्रेंड्स, बारिश का मौसम चल रहा है, बहुत अच्छी बारिश हो रही है, लेकिन यदि ऐसी बारिश में आपकी सर्जरी हुई है, यानी कि अगर डिलीवरी के लिए आपका सर्जिकल ऑपरेशन हुआ जिसको कि सिजेरियन ऑपरेशन कहते हैं, तो अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि क्या बारिश में मेरे टाँके पक जाएंगे, मैं कैसे इनकी देखभाल करूं कि मेरे टाँके अच्छे रहें, सही रहें और उनमें किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, आज आपसे इसी विषय पे बात करने जा रही हूँ कि यदि बारिश में आपकी सर्जरी हुई है, आपकी डिलीवरी हुई है, आपके टाँके लगे हैं, तो आप इन टाँकों की कैसे देखभाल करें। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है बारिश के टाइम पर कि जैसे ही बारिश होती है तो वातावरण में, एनवायरनमेंट में नमी बढ़ जाती है, यानी कि पानी थोड़ा-थोड़ा बढ़ जाता है, और जैसे ही एयर में नमी बढ़ती है तो फंगल इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है। आपने बहुत से मरीज़ देखे होंगे कि कान के अंदर भी खुजली चलने लग जाती है या स्किन पे फंगल इन्फेक्शन बढ़ जाता है। ऐसे ही टांकों के आसपास भी इन्फेक्शन होने का चांसेस बढ़ जाता है, क्योंकि मॉइस्चर के कारण जो बैक्टीरिया के स्पोर्स होते हैं, बीज होते हैं, वो जल्दी ग्रो करने लग जाते हैं। जबकि गर्मी होती है या सर्दी होती है तो ड्राई एनवायरनमेंट की वजह से इतनी जल्दी बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाते हैं। आपने किचन में भी देखा होगा कि रोटी के ऊपर भी फंगस लग जाती है या जो खाना बाहर पड़ा है वो जल्दी ख़राब हो जाता है यदि हम फ्रिज में नहीं रखते हैं तो। इसी तरीके की रिस्क हमारे टांकों के साथ भी होती है। और जब हमारी सर्जरी हो जाती है तो हमारा इम्यूनिटी थोड़ा सा डाउन होता है, क्योंकि थोड़ा सा सर्जिकल स्ट्रेस होता है बॉडी के अंदर, और जैसे ही स्ट्रेस का लेवल बढ़ता है तो इम्यूनिटी नीचे की तरफ आ जाती है, कमज़ोर हो जाती है, यानी हमारी रोग से लड़ने की शक्ति काफ़ी कम हो जाती है। इसीलिए एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं ताकि आपके शरीर में इन्फेक्शन ना हो, टाँके पके नहीं और टाँकों में मवाद ना पड़े। अब आपको जो करना है उसके लिए दो चार पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि यदि DOCTOR ने आपको पट्टी करके भेजा है, क्योंकि जनरली जैसे हम लोग जब पट्टी करके भेजते हैं तो जो ड्रेसिंग लगा के भेजते हैं वो वाटरप्रूफ ड्रेसिंग होती है, उसके अंदर पानी नहीं जाता है, और जब भी आप नहाते हैं और वो गीली भी होती है तो उसके अंदर पानी नहीं जाता है। तो आप उस ड्रेसिंग को ना छेड़ें, यानी कि आपको या तो उसको बदलना नहीं है, उसको उतारना नहीं है, छेड़ना नहीं है, कुछ नहीं करना है। तो अगर आप उसको एज it is dry रखते हैं तो बहुत कम चांसेस हैं कि आपके टांकों में इन्फेक्शन होगा, क्योंकि it is a seal pack dressing, उसमें मॉइस्चर भी अंदर नहीं जाता है। तो फिर बारिश हो चाहे नहीं हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन यदि वो किसी कोने से उतर गई है या आपने उसे उतारने की कोशिश की है या किसी भी कारणवश सही तरीके से ना चिपकने की वजह से ड्रेसिंग उतरी हुई है, तो उसे तुरंत DOCTOR के पास जाकर टाँके साफ़ करवाकर स्ट्राइल एनवायरनमेंट में, यानी कि हाइजीनिक एनवायरनमेंट में उसे वापस लगवा लीजिए। क्योंकि यदि आप कई बार, मैंने मरीज़ों को देखा है कि जैसे थोड़ा कोना उतर गया तो घर पे कोई दूसरी पट्टी चिपका ली, उसको हवा जा रही है अंदर या इन्फेक्शन होने का खतरा बनना है, क्योंकि जैसे ही बाहर की हवा अंदर जाएगी तो इन्फेक्शन होगा, और जैसे ही नमी में एंड हवा के अंदर जो बैक्टीरिया है वो जैसे उसका कोना खुलता है या उसमें लीकेज शुरू होता है तो कहीं ना कहीं से अंदर एंट्री मिल जाती है और इन्फेक्शन होने लगता है। तो ड्रेसिंग का स्पेसिफिकली ध्यान रखिए और यदि वो नहाते समय गीली हो जाती है तो उसे तुरंत पंखे के नीचे ड्राई कर लीजिए, ज़्यादा समय तक वो गीली ना रहे। कोशिश कीजिए कि या तो वो गीली ना हो और होती है तो उसे जल्दी से सुखा लीजिए। दूसरा इंपॉर्टेंट काम जो आपको करना है, जो DOCTOR ने आपको एंटीबायोटिक्स दे रखी हैं उनको समय पर लेना है, उनमें कोई भी डोज़ आपको मिस नहीं करनी है, क्योंकि ऐसे मौसम में इन्फेक्शन का खतरा डेफिनेटली ज़्यादा होता है, इसलिए एंटीबायोटिक बिल्कुल भी मिस ना करें। यदि आपके पास दवाई ख़त्म हो गई है या दवाई सूट नहीं कर रही है या और कोई प्रॉब्लम के चलते आप दवाई नहीं ले पा रहे हैं तो ऐसी लापरवाही ना बरतें कि हमने गोली नहीं लेनी है। आप DOCTOR से वापस संपर्क करिए, आप अपनी प्रॉब्लम DOCTOR को बताइए कि मुझसे ये प्रॉब्लम आ रही है, तो DOCTOR हो सकता है कि आपको दवाई चेंज करके दें या उसको लेने का तरीका आपको बदल के दें। जो भी कुछ एडजस्टमेंट करेंगे वो करेंगे, लेकिन आपको DOCTOR को रिपोर्ट करना ज़रूरी है। अपने हैंड पर या अपने आप से कोई डिसीजंस नहीं लेने होते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट काम जो आपको करना है कि आपको अपना खाना पीना बहुत अच्छा रखना है, यानी कि इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाना है। तो आप हरी सब्जियां लीजिए, ड्राई फ्रूट्स लीजिए और फल लीजिए, लेकिन बाहर से जो भी आप फल और सब्जियां ला के खा रहे हैं उन्हें आप अच्छे से वॉश करके साफ़ सुथरा करके फिर खाइए। ताज़ा फल और सब्जियां खानी है, रखा हुआ नहीं खाना है, और या रात का खाना सुबह नहीं खाना, इस तरीके से रखा हुआ भोजन नहीं करना है। हमेशा फ्रेश फल फ्रूट सब्जियां अच्छे से धोकर साफ़ कर कर फिर खानी है। चौथा काम आपको करना है कि आपको घूमते फिरते रहना है, बेड रिडन नहीं रहना है, क्योंकि घूमते फिरते रहने से ब्लड फ्लो आपका ठीक बना रहता है और जब ब्लड फ्लो ठीक बना रहता है तो डेफिनेटली इन्फेक्शन के चांसेस भी काफ़ी कम हो जाते हैं। पांचवा काम आप लोगों को करना है कि टांकों के आसपास और पट्टे के आसपास के एरिया को साफ़ रखना है। कई बार पसीने की वजह से या बाहर खुला रहने की वजह से तो धूल मिट्टी वगैरह अगर कुछ जम जाती है या आपको पसीना काफ़ी ज़्यादा आता है तो फिर आपको उसको गीले कपड़े से पोंछ कर साफ़ रखना है, या आप थोड़ा सा पाउडर स्प्रिंकल कर सकते हैं। जैसे भी हो साफ़ सुथरा रखना है, क्योंकि कई बार पेशेंट नहाते नहीं हैं, उनको लगता है कि पट्टी गीली हो जाएगी या इन्फेक्शन हो जाएगा इस वजह से। और आजकल के इस बरसात में जो उमस हो जाती है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा पसीना आता है और इस पसीने की वजह से इन्फेक्शन होने का ख़तरा बढ़ता है। इसलिए या तो एसी में आप रहिए या पंखे के नीचे रहिए और खुला रखिए और ड्राई रखिए, और पसीना आता है तो उसे तुरंत साफ़ करिए। और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप लोग हरी सब्जियां और फल के साथ आप जैसे संतरा, आंवला, नींबू, नारियल पानी, ये सारी चीज़ें आप प्रेफर कर सकते हैं, जिनमें कि विटामिन सी होता है जो कि घाव भरने में हेल्प करता है। अगर आप इन सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हैं, यानी कि आप अपना देखभाल अच्छे से करते हैं, अपना खाना पीना अच्छा रखते हैं, घूमना फिरना रखते हैं, दही दूध छाछ आप लेते हैं साथ में, अपना पट्टी को ड्राई रखते हैं, पसीने को आप अवॉइड करते हैं या पसीना आता है तो उसको आप प्रॉपरली मैनेज कर लेते हैं, और पट्टी के आसपास का एरिया यानी टाँकों के आसपास के एरिया को आप नीट एंड क्लीन रखते हैं, उस पर किसी प्रकार का मैल नहीं जमता या डस्ट नहीं जमती है, तो वो इन्फेक्शन होने के चांसेस काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। और आसपास के एरिया को भी आपको साफ़ सुथरा रखना होता है, क्योंकि यदि घर के आसपास अगर पानी भरा हुआ है, उसमें मच्छर पैदा हो रहे हैं या और किसी प्रकार से गंदगी हो रही है जिसमें कीटाणु बन सकते हैं, बैक्टीरिया या जर्म्स बढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपके इन्फेक्शन होने के खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अपनी साफ़ सफाई के साथ अपने घर की और आस पड़ोस के साफ़ सफाई का भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है, यानी कि आपके घर वाले, आपके फैमिली फ्रेंड्स आपकी देखभाल तो कर ही रहे हैं, साथ में आस पड़ोस का भी ध्यान रखिए, क्योंकि बाहर से इन्फेक्शन अंदर आता है और अंदर आता है तो आप पे सबसे पहले अटैक करेगा, क्योंकि आपकी सर्जरी हुई है और आपको अभी स्ट्रेस लेवल है, आपका इम्यूनिटी डाउन है, तो आपको उन सब चीज़ों के कारण इन्फेक्शन होने का खतरा और लोगों से ज़्यादा रहता है। इसलिए आपको अपना ध्यान और लोगों से ज़्यादा रखना है, ताकि आप अपने बच्चे के साथ अपने टांकों का भी ध्यान रख सकें और जब आप स्वस्थ रहेंगे तो आप अपने बच्चे का अच्छे से ध्यान रख पाएंगे। इससे रिलेटेड यदि आपके और कोई सवाल हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप हमें इंस्टा पे ज्वाइन कर सकती हैं। और हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।